अज़ बनाने जा रहे हैं कुकी स्टिक्स जो स्रिफ थ्री इंग्रीडियंट से बनती है और बहुत ही एजी एंड क्विक रेसिपी है बहुत जली बन जाती है आईए बनाते हैं कुकी स्टिक्स इसके लिए हमें चाहिए हाफ कप मैदा बन फॉर्थ कप शुगर और बन फॉर्थ कप खी अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका एक डो तेयाब करेंगे अब हम इसे शेप देकर इसके कुकी स्कुट करेंगे इसमें देसी की यूस किया है आप चाहें तो बटर या वनस पती घी भी यूस कर सकते हैं और आपको अगर इसमें घी थोड़ा कम लगे तो अब इसमें थोड़ा की और एट कर सकते हैं डू बनाने के लिए आईया हम इसे शेप देकर कुकी स्कुट करूंगी इसके ऐसे लंबे लंबे कुकी स्कुट की दिया स्रिक्स की तर है ए देख्ये हैं हमारे कुकी कट हो गए है अब इसे बेग करेंगे मैं जो़ ही करओ आज लोगा के डाई में बेग करूंगी आप चाहें तो इसरे एलिमिएम या नौनस्टक भाइन में भी बेग कर सकते हैं या फर इसे कुकार में भी बेग कर सकते हैं देखिए फ्रेंट्स मैंने अपनी लोही की कडाई गरम होने रख दिया है यह थोड़ा प्रीहीट हो जाए फिर हम इसमें कुकीज बेख होने के लिए रखेंगे मैंने इसमें रिंग रखा हुआ आप चाहे तो कोई कटोरी या प्लेट भी उल्टी करके रख सकते हैं अब इसमें नीचे रेत या नमक भी डाल सकते हैं मेरी कडाई मोटी है इसलिए मैं इसमें रेत या नमक नहीं डालूंगी दिखिए फ्रेंट्स मैंने अपनी कुकीज बे अब हम इसे कवर करके बेख होने देंगे 15-17 मिनिट्स के लिए ध्यान रखिए अगर आप प्लेट रख रहे हैं इसमें कडाई में तो यह साइट से टच नहीं होनी चाहिए अगर यह तो आपकी कुकीज जल जाएंगी क्योंकि प्लेट ज्यादा गरम हो जाएगी और अगर आप इसे माइक्रोव में बनाना चाहते हैं तो वन सिक्सी डिग्रीज पे 17-20 मिनिट्स के लिए बेख करें देखिए फ्लेंट समारे कुकीज रेडिया हो चुकी है बहुत ही इज़ी है आप चाहें तो इसे बद जो मिल्ट के साथ या चाय के साथ दे सकते हैं नहीं तो पर आप इसे चॉकलेट सॉस के साथ भी सब्सक्राइब कर सकते हैं यहाना में बहुत यूटियस लगती है प्लीज आप यह को किस ट्राय कीजिए अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए प्लीज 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 दे लाइक टीजिए